इस वर्किंग मोडल इज रिकार्डिंग अबाउट लाउट एक्स्पोनेंट यह कैसे करेगा हम स्टूडेंट्स बुलाएंगे और बोलेंगे आइडेंटिटी के बारे में बताएंगे A raise to power M into A raise to power N और स्टूडेंट्स इसमें मैच करेंगे वो power किस से related है जैसे की A raise to power M into A raise to power N यह हमारी किस से represent हो गई A raise to power M plus N से तो इस स्टूडेंट्स यहाँ पर उसको represent करेंगे ऐसे ही फिर हम क्या करेंगे next property लेके आएडेंटिटी A raise to power M divided A raise to power N तो इसमें भी स्टूडेंट्स फिर क्या करेंगे इसको ढूंडेंगे और फिर इसके एकवल मैच करेंगे A raise to power M minus S यह working model इस स्टूडेंट्स से ही work करेंगा और यह हम rotate करवाएंगे स्टूडेंट्स से अब A raise to power 0 है जैसे अब A raise to power 0 है उसको हम रिप्लेजेंट कर आएंगे बच्चों से तो वह वन केकवल रिप्लेजेंट कर दो है थैंक्यूद्स